का इसकिम, CT, परिक्षा इसकिम, यानि परिक्षा का पेटर्न, इसकिम विश्य, यानि कि सब्जक्ट, विश्य विवरण, यानि कि इसमें कौन-कौन से सब्जक्ट रहने वाले हैं, यानि कि पिसली बर्ती में कितने क्रिश्टन पूछे गए, यानि कि प्रशनों की संख्या, पिसली बर्ती में पिसली बर्ती में कितने question पूचे गए थे ठीक है दोस्तों क्योंकि अपन syllabus को लेकर भी बात कर लेंगे और पिसली बर्ती में कितने question पूचे गए उसके बारे में हम बात कर लेंगे और मैं अभी बता दू दोस्तों, इसमें दोस्तों कुल 150 क्यूश्चन हैं, एक सवाल दो अंका, तो 300 अंका यहां पर यह पाटिकर्म रेने वाला है, और आपको समय मिलेगा 3 गंटे, यह देखो, यह तो आपको नौर्मल चीज़ है, आप सभी जानते हैं, में बात है कि पिछ इतियास कला सल्सक्रती, राजस्तान का इतियास कला एवं सल्सक्रती, रास्तान का इतियास कला एवं सल्सक्रती, और इसके बात में है परमप्रा और वीरास्त, परमप्रा और वीरास्त, मतलब त्यारी करने में आपके थोड़ी सीख हैल्प मिल जाएगी, इसमें कितने सवाल, राजस्तान का इतियास, कलायों संस्कृति, परंप्रा और विरास्त, ठीक है दोस्तों, इसमें आपके पिछली बार 19 से लेकर 23 कृष्चन, 19 से लेकर 23, अब आप बोलो कि आप 19 भी लिखरो और 23 भी लिखरो, अलग अलग पारियों में पेपर होगा न, उ ठीक है दोस्तों, दो नमबर पर हम बात करेंगे, भारत एवं राजस्तान का भुगोल, भारत एवं राजस्तान का भुगोल, भारत एवं राजस्तान की भुगोल की बात करें, तो दोस्तों इसमें 12 से लेकर 24 कृष्चन पूछे गए थे, 12 से लेकर 14 कृष्चन पूछे ग भी mention कर देता हूँ, एक number, यह हो जाएगा, दो number, अब तीन number की बात को, राजनिती की, राजनिती, ये राजनिती के सवाल है, लेकिन राजस्तान पर विशेश बल दिया है, तो मैं लिख दो, राजस्तान पर विशेश बल, राजस्तान पर विशेश बल, यानि कि राजस्तान के राजनिती ज्यादा पूची तो राजनिती ज्यादा पूची तो राजनिती पर विशिश बल ठीक है क्योंकि इसमें दे रहे का है राजनितान पर विशिश बल के साथ भारती राजनिती व्यवस्ता 13 से 15 13 से लेकर 15 कुछल पूछे गए थे राजनी ती है लेकिन राजस्तान की ज़्यादा पूछी है आप ठीक है आप बात करते हैं चार नंबर पर बात करें तो राजस्तान की अर्थ्वी अवस्ता राजस्तान की अर्थ्वी अवस्ता राजस्तान की अर्थ्वी अवस्ता में दोस्तों दस से बारा question ठीक है और उसके बाद पांस नंबर पर बात करते दोस्तों देनिक विज्ञान की जनरल साइंस देनिक विज्ञान में दोस्तों पिसली बढ़ते में 15 से 20 question 15 से 20 question पूछे गए थे थोड़ा ध्यान से समझेगा आप और उसके बाद छे नंबर की अगर मैं बात करूँ तो दोस्तों छे नंबर पर है तार्की की विवेशना एउ मानसी की योगिता यानि की math reasoning लिख देते हैं math reasoning math reasoning दोनों में 24 से लेकर 26 question 24 से लेकर 26 question दोनों को मिला कर पूछे गए थे उसके बाद 7 नंबर पर आता सामानी हिंदी सामानी हिंदी सामानी हिंदी में दोस्तों 10 से 12 question पूछे गए थे 10 से 12 question ठीके दोस्तों 10 से 12 question पूछे गए थे और उसके बाद दोस्तों अपने पास थोड़ी जगे कम है तो मैं याँपर लिख देता हूँ याँपर अलग से आ ना इसे मिलान करना ने एक नमबर इधर भी एक नमबर दो नमबर इधर भी दो नमबर इस परकार आप मेंचन कर ले ना अब आठ नमबर की बात करें दोस्तों अपन आठ नमबर पर आता सामानी अंग्रेजी यानि की सामानी अंग्रेजी जनरल इंग्लिस सामानी अंग्रेजी सामानी अंग्रेजी की भी 10 से 12 किश्ण पूछे गए थे भी रहाज क्यश्ण पूछे गए थे नमबर की अगर मैं बात करूं तो कंप्यूटर का ग्यान कंप्यूटर के सवाल दोस्तों इसमें 10 से 11 किश्ण पूछे गए थे इसके बाद समसामिक समसामिक पर थोड़ा ध्यान देना आपे समसोजना क्यों राजस्तान गई पूछेगा भारत, राजस्तान और अंतराश्टी है यानि कि राजस्तान, भारत और अंतराश्टी है ठीके इसके जो सवाल है दोस्तों 13 से 15 पूछे गए थे यह लो दोस्तों अब देखिए इस वीडियो को बनाने के एक ही उदिशी है कि आपको यह पता चलना चाहिए कि बार्वी लेवल का जो पाटिकरम क्या रहने वाला सबसे पहले दिये बात है कि आपका पाटिकरम भी बता दिये मैंने यानि कि रास्तान का इतियास कला संसकर्ती परंप्रा और विरासत और उसके साथ में मैंने ये भी बता दिया कि पिछली भरती में 19 से लेकर 23 कुछे गए तो आपको ये तो पता होना चाहिए कि पिछली भरती में कितने कुछे पूछे और उस हिसाब से अब की बार भी इतने ही सवाल पूछे जाएंगे एक दो नमबर उपर निचे हो सकता है एक दो कुछे बाकी यही रेने वाला है उसके बाद भारते हो रास्तान का बोगोल की बात करें तो 12 से लेकर 14 कुछे गए थे उसके बाद राजनिती यानि की विशेश तोर पर रास्तान पर जोर दिया गया है राजस्तान पर विशेश बल राजनिती की बात करें तो यहां पर 13 से 15 कुछे गए थे रास्तान की अर्थ व्यवस्ता इसकी बात करें तो 10 से 12 क्युष्टन पूछे गए थे देनिक विग्यान जनरल साइंस में दोस्तु 15 से 20 क्युष्टन साइंस की ज्यादा पूछ रहा है मेत रिजनिंग याँ पर देखो बहुत इंपोर्टेंड क्यूकि मेत रिजनिंग दोनों में ज्यादा क्युष्टन पूछ रहे हैं पार्किंग नहीं होगी और उसके बाद में ये भी मेंशन करा रहा कि आपके सामने पांच ओप्सन होंगे अब ज्यान से समझेगा कि आपको सामने यहां पर दे रहा है कि आपको सबसे बड़ी बात तो कि तीन गंटे के समय यह मिल गया लेकिन आपको 10 मिनट अत्रिक्त दिया है तो आपका यह तो A उप्सन सही हो सकता B हो सकता C और D यानि कि इन चारू में से कोई ने कोई तो सही होगा लेकिन जो सवाल आपको नहीं आ रहा है तो आपको क्या करना है गेरा करना इस परकार गेरा करना होगा यह बात यहां पर बताई गई है ठीक है लेकिन आप यह भ पांचव ऑप्सन तो बढ़ना ही नहीं है क्योंकि पांचवा उप्सन अगर टाइम वेस्ट करोगे वही टाइम अगर आप इन चारू उप्सन में लगा देते हो तो मान लीजिए दस सवाल ऐसे जो आपको नहीं आते हैं, अगर आप 5 ओपशन में गूला काला करोगे, तो आपको कुछ मिलने वाला नहीं है, अगर 10 से सवाल, अगर यहां पर कुछ आपको अपनी किसमाा स्वाल मैं करते हो तो हो सकता कि 10 में से 3-4 सवाल से ही हो जाए ठीके ना तो आप 5 option को मत करना है इन 4 में से एक तो करना ही करना लेकिन यहां पर यह बात इस पस्ट बताई है कि जब आपको सवाल आते हूं कर लो नहीं आता है तो आपको 5 option याने कि 1.500 के 1500 question attend करने ही होंगे अगर आप 10% से अधिक question छोड़ देते हो ध्यान से समझना 10% से अधिक यानि कि 1500 का 10% यानि 15 सवाल अगर 10% से अधिक आप question छोड़ देते हो यानि कि गोड़ा नहीं बढ़ते हो तो आपके प्रते question के एक बटा तीन अंक काटा जाएगा इस हिसाब से यानि कि अगर आपने 10% question के option नहीं बढ़े हैं गोड़े खाली छोड़ दी हैं तो आपको क्या होगा कि प्रतेग एक question के पिछ एक बटा तीन अंक काटा जाएगा टोटल जो आपके अंक मिलेंगे उसमें से एक बटा तीन अंक आपका काट लिया जाएगा तो इसकी बजाए तो आपको 10 minute अगर अत्रिक्त मिल रहे हैं वो किसके मिल रहे हैं या आप समझेगा 10 minute अत्रिक्त मिलने का मतलब है कि आपके 5 option के लिए ठीक है दोस्तों जितने सवाल है आपने कर दिये अगर नहीं आता है तो आपके लिए 5 option दे रहे हैं वो तो बरणाई होगा तो मेरे हिसाब तो यह है कि negative marking जब नहीं है 5 option तो तब अपन को यूज करना जब अपने negative marking हो इसमें negative तो है नहीं तो आपको 4 option में से कोई ने कोई तो सही होई जाएगा ठीक है उमीद करता हूँ कि यह वीडियो मैंने इमानदरी से बनाने का प्रयास किया है और आपको वीडियो बहुत पसंद आया होगा वीडियो पसंद आया तो लाइक तो करी दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दो हमारे वीडियो को सेर कर दो सभी को राम राम सभी को नमस्कार